दोस्तों, आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं साउथ की एक ऐसी बेहतरीन मूवी जिसमें Drishyam की तरह ही एक से एक ट्विस्ट डाले गए हैं। मूवी का नाम है Garudan, जो कि आपको ज़रूर पसंद आएगी। इसी बात पर वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। हम चलिए कहानी शुरू करते हैं। तो मूवी की शुरुआत में हम एक कंस्ट्रक्शन वर्कर सलाम को देखते हैं, जो कि अपने बाकी साथियों के साथ एक जगह बैठकर शराब पी रहा होता है। वहाँ बाहर काफ़ी तेज बारिश हो रही थी। ये देख सलाम अपने साथियों से कहता है कि मुझे याद नहीं आ रहा है कि मैंने कंस्ट्रक्शन साइट का मेन स्विच बंद किया है कि नहीं। चलो साथ में चलकर देखाते हैं, नहीं तो इस तेज बारिश में शॉर्ट सर्किट होने का खतरा है। तब सलाम अपने दोस्तों के साथ गाड़ी से मेन बिल्डिंग के पास पहुंचता है और मेन स्विच को चेक करने जाता है। तभी उसे चमकती हुई बिजली की रोशनी में वहाँ कोई आदमी खड़ा दिखता है, जिसे सलाम पूछता है कि तुम कौन हो, लेकिन वो आदमी सलाम की बात का जवाब दिए बिना ही वहाँ से भाग जाता है और वहाँ पर सलाम को एक लड़की दिखती है जो कि एक कॉलेज स्टूडेंट थी। दरअसल वो अनजान आदमी इस लड़की के साथ बलात्कार करके यहाँ से भाग गया था। इस लड़की की हालत देख सलाम जल्दी से उसे हॉस्पिटल लेकर पहुँचता है, जहाँ उस लड़की के पिता, पुलिस, मीडिया और उस लड़की के सारे कॉलेज के दोस्त आ जाते हैं। तब यहाँ पता लगता है कि इस लड़की का नाम टेरेसा है, जो कि अपने कॉलेज के यूथ फेस्टिवल से देर रात घर आ रही थी। तभी रास्ते से उसे किसी अनजान इंसान ने किडनैप कर लिया और उसकी ये हालत कर दी। अब टेरेसा को होश नहीं आया था और उसकी हालत काफ़ी ज़्यादा खराब थी, तो उसे आईसीयू में भर्ती किया जाता है और इस केस को डीसीपी हरीश हैंडल कर रहे थे, जिनसे डॉक्टर बताती है कि टेरेसा की गर्दन में काफ़ी ज़्यादा चोटें आई हैं, बाकी उसकी हालत अभी नाजुक है, इसलिए ऑब्जर्वेशन में रखा गया है, वो कोमा में भी जा सकती है। साथ ही वो बताती है कि इस लड़की के साथ बलात्कार हुआ है। टेरेसा की बॉडी में डॉक्टर्स को किसी और का सीमन तो मिला था, लेकिन जिस चैन से उसका गला घोटा गया था उसमें किसी के भी उंगलियों के निशान नहीं थे। हरीश सलाम से इस बारे में पूछता है तो वो बताता है कि हम लोग सात बजे तक काम धंधा बंद करके आ जाते हैं। पिछली रात बारिश ज़्यादा हो रही थी तो मैं मेन स्विच देखने के लिए गया था। उस वक्त वहाँ पर काफ़ी अंधेरा था, इसलिए मैं उस आदमी का चेहरा नहीं देख पाया, पर अगर वो मेरे सामने पड़ जाए तो मैं उसे पहचान लूँगा। सलाम ये भी बताता है कि साइट का नाइट वॉचमैन भी नौ बजे वहाँ आता है, यानी कि उस आदमी को पता था कि सात से नौ बजे के बीच वहाँ कोई नहीं रहता, इसलिए उसने इस जगह को चुना। पुलिस काफ़ी ज़्यादा पूछताछ करती है पर उन्हें कोई भी सुराग नहीं मिलता और ऐसे ही करते करते करीब सात महीने का समय बीत जाता है और बेचारी टेरेसा अभी भी कोमा में थी, लेकिन वहाँ कॉलेज स्टूडेंट्स उसके सपोर्ट में रोड पर उतर आए थे। पुलिस ने इस केस में किसी को भी अरेस्ट नहीं किया था, इसलिए उनके ऊपर दबाव बढ़ता जा रहा था। इस कारण से ये तय होता है कि हरीश ने अगर ये केस अगले एक हफ़्ते में सॉल्व नहीं किया तो इसे सीबीआई को सौंप दिया जाएगा। तो हरीश एक आखिरी दाव खेलता है। दरअसल कुछ लोग अपने डीएनए को लैब में देते हैं ताकि अगर वो किसी भी शाही या खास खानदान से हो तो उन्हें ये चीज़ पता लग जाए। अगर उनका डीएनए किसी ऐसी शख्सियत से मैच कर जाता है तब लैब वाले उन्हें बता देते हैं। पुलिस के पास अब अपराधी के सीमन रिपोर्ट थी, यानी कि उसका डीएनए उन्हें पता था। तो हरीश आसपास के शहरों की लैब में वो डीएनए दे देता है कि अगर ये किसी का भी मैच निकल जाता है तो उस कातिल तक पहुंचा जा सकता है। मतलब हो सकता है कि उसने भी अपना डीएनए कहीं दिया हो। अब ये करके एक तरह से हरीश ने अंधेरे में तीर चलाया था और उसका निशाना सही जगह लग जाता है। जब उसका दिया डीएनए एक हैदराबाद के आईटी इंजीनियर सहदेव से मैच करता है। हरीश तुरंत हैदराबाद सहदेव के पास पहुंचता है और पता चलता है कि जब टेरेसा के साथ गलत हुआ था तब सहदेव अपने दोस्तों के साथ एक क्लब में था और उसने उस दौरान अपना क्रेडिट कार्ड भी इस्तेमाल किया था।
यानी कि सहदेव तो ये काम नहीं कर सकता। हरीश उससे कहता है कि चलो रिश्तेदारों के डीएनए भी मैच करते हैं, तो क्या तुम्हारा कोई रिश्तेदार केरला में रहता है? सहदेव बताता है कि हाँ, मेरे दादा के जो भाई थे उनकी फैमिली केरला में रहती है, उनसे हमारी कोई जान पहचान तो नहीं है और आजकल इतनी दूर की रिश्तेदारी रखता भी कौन है, पर आप कहोगे तो मैं उन लोगों के डिटेल्स और उनका एड्रेस आपको पता करके बता दूंगा। बस फिर क्या था, हरीश को पता चलता है कि वो रिश्तेदार कोई और नहीं बल्कि टेरेसा के कॉलेज का प्रोफेसर निशांत है। हरीश फिर सलाम को साथ लेकर निशांत का पीछा करता है, जो कि अपनी बीवी हरिता के साथ एक पार्किंग में था। उसे देख सलाम कहता है कि सर वो ये नहीं था, जिस पर हरीश बोलता है कि रुक जाओ और एक बार फिर से देखना। तब दो पुलिस वाले सिविल कपड़ों में जाकर निशांत से पार्किंग को लेकर झगड़ा करने लगते हैं और उनमें से एक निशांत के पेट में जोर का घुसा मारता है। ऐसा करने से निशांत ठीक उसी पोजीशन में आ जाता है जैसे सलाम ने उस रात को उसे देखा था। उसे इस तरह देखकर सलाम कहता है कि हाँ सर यही था वो। बस फिर क्या था, अगले दिन निशांत को पुलिस पकड़ लेती है और टेरेसा की बॉडी पर मिले सीमन से जब निशांत का डीएनए मैच किया जाता है तो वो मैच कर जाता है और अब उसके खिलाफ केस शुरू होता है, जहां पब्लिक प्रोसिक्यूटर थॉमस उस लड़की टेरेसा की तरफ से लड़ रहे थे। वो निशांत के खिलाफ सारे सबूत पेश करते हैं, साथ ही सलाम भी निशांत के खिलाफ कोर्ट में गवाही देता है। यानी ये साबित हो चुका था कि ये बलात्कार निशांत ने ही किया था, जिस कारण जज उसे सात साल की सजा सुनाते हैं। फिर कोर्ट से जेल जाते वक्त निशांत हरीश से कहता है कि सर आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हो, मैं पूरी तरह से निर्दोष हूँ। लेकिन हरीश उसकी बात पर बिल्कुल ध्यान नहीं देता। अब हमें सात साल बाद का सीन दिखाते हैं जहाँ टेरेसा अब भी कोमा में थी और उसके पिता आज भी उसका इलाज करवा रहे थे, इसी उम्मीद में कि वो ठीक हो जाएगी। बात करें हरीश की तो वो कुछ दिनों में ही रिटायर होने वाला था। फिर जब वो सुबह जॉगिंग कर रहा होता है तब यहाँ के एमएलए मैथ्यू के लोग उसे आकर धमकाने लग जाते हैं, जिनका हरीश कोई जवाब नहीं देता और वो सभी हरीश को धमका कर चले जाते हैं। दरअसल हरीश ने एमएलए को डॉलर स्मगलिंग में पकड़ा था, उसकी बेल तो हो गई थी, लेकिन हरीश कोर्ट में उसके खिलाफ बयान देने वाला था। हरीश वो बयान ना दे इसलिए एमएलए ने अपने आदमियों को उसको धमकाने के लिए भेजा था। इधर अपनी सजा पूरी करके निशांत भी जेल से बाहर आ जाता है, जो कि जब अपने दोस्त से मिलने जाता है तो वो उसे देखकर काफी खुश होता है। तभी वहाँ पर निशांत की पत्नी हरिता उसकी बेटी के साथ आती है, मगर वो जब निशांत को देखती है तो उससे बात किए बिना वहाँ से चली जाती है। अब इस तरफ निशांत को उसकी पत्नी हरिता ने गुनहगार मानकर बात करना ही छोड़ दिया था। तो उधर हरीश अपने रिटायरमेंट की खुशी में पार्टी कर रहा था। वो थॉमस से बताता है कि मुझे करीब साठ लाख रुपए का रिटायरमेंट फंड मिलने वाला है, जिससे मैं अपने बेटे को विदेश पढ़ने के लिए भेज दूंगा और मैं इस घर को बेचकर अपनी बाकी की जिंदगी आराम से गांव में बिताऊंगा। फिर दो दिन बाद जब हरीश अपने रिटायरमेंट फंक्शन को अटेंड कर रहा होता है तब उसके पास थॉमस का कॉल आता है, जो बताता है कि निशांत ने अपने केस को रीओपन करवाने के लिए हाई कोर्ट में अर्जी डाली है, जो कि कोर्ट ने एक्सेप्ट भी कर ली है। इस पर हरीश कहता है कि क्या ऐसा हो सकता है, कोई अपने गुनाह की सजा काटने के बाद भी क्या उस केस को ओपन करवा सकता है? थॉमस कहता है कि हाँ, ऐसा पहली बार हुआ है, पर यह किया जा सकता है। हरीश बोलता है कि मुझे क्या करना है, मैं तो रिटायर होने वाला हूँ। इस पर थॉमस कहता है कि हमने सलाम से कांटेक्ट करने की कोशिश की, पर वो कहाँ है कुछ पता नहीं चल रहा। अगर वो नहीं आया तो निशांत पूरी तरह से फ्री हो जाएगा और हो सकता है कि वो टेरेसा को मारकर अपना बदला पूरा करने की कोशिश करे। तब थॉमस के कहने पर हरीश उसके साथ सलाम के घर जाता है, जिसकी बीवी बताती है कि वो घर पर नहीं है और इस वक्त वो किसी काम के सिलसिले में कोयम्बतूर गया हुआ है। यहाँ हरीश सलाम की बीवी से बताता है कि उसका कोर्ट में आना और अपनी गवाही पर कायम रहना कितना जरूरी है। उससे बात हो तो उसको कोर्ट की तारीख पर आने के लिए बोल देना। अब कोर्ट की पहली तारीख लगती है और निशांत जज से कहता है कि मैंने जेल में रहने के दौरान अपनी लॉ की डिग्री पूरी कर ली है तो क्या मैं अपना केस लड़ सकता हूँ? जज निशांत को उसका केस लड़ने की इजाज़त दे देते हैं और सबसे पहले निशांत इस केस के प्राइम विटनेस सलाम को बुलाता है। अब वो सलाम से सवाल करता है कि तुम कहाँ थे? इस पर वो कहता है कि मैं कोयम्बटूर गया हुआ था। निशांत कहता है कि तुम डी एडिक्शन सेंटर में थे ना, जहाँ तुम पिछले सात सालों में छह बार जा चुके हो, पर शायद आज भी तुम्हारी शराब नहीं छूटी। फिर निशांत जज से बताता है कि जिस बिल्डिंग में ये केस हुआ था, वहाँ पर कोई बिजली उस वक्त थी ही नहीं और पुलिस ने अपनी रिपोर्ट में लिखा कि सलाम ने मुझे गरजती हुई बिजली में देखा था, जिस दौरान वो खुद शराब के नशे में धुत था, पर पुलिस ने ये बात अपनी रिपोर्ट में नहीं लिखी, क्योंकि कोर्ट में एक शराबी की गवाही नहीं मानी जाती। इस तरह से पहले दिन निशांत ने पुलिस के प्राइम विटनेस को ही झुटला दिया था। इसके बाद निशांत केरला सेंट्रल लेबोरेटरी के मेन डॉक्टर को बुलाता है, जिन्होंने निशांत की डीएनए रिपोर्ट को उस सीमेंट से मैच किया था। पूछताछ से पता चलता है कि लेबोरेटरी तीन साल पहले बंद हो गई है। निशांत बोलता है कि मैं कोर्ट में साबित कर दूँगा कि ये लेबोरेटरी गलत रिपोर्ट बनाने के लिए बदनाम है, इसके लिए मैं कुछ और गवाहों को पेश करना चाहता हूँ। ये सुनते थॉमस ऑब्जेक्शन करते हुए कहता है कि नियम के अनुसार बिना पहले बताए निशांत ऐसे गवाह पेश नहीं कर सकता। जज कहता है कि ठीक है निशांत, आप थॉमस को गवाहों की लिस्ट दे दो, अगली सुनवाई में आप उन्हें पेश कर देना। तब निशांत जज से विनती करता है कि इस केस के चलते मेरी ज़िंदगी और काम दोनों प्रभावित हुए हैं। मैं चाहता हूँ कि बार काउंसिल मुझे टेम्पररी लाइसेंस दे दे जब तक कि ये केस चल रहा है, ताकि मैं भी अपने जीने भर का कुछ कमा पाऊँ। तब जज उसे इसकी इजाज़त दे देते हैं और बार काउंसिल से वकालत का टेम्पररी लाइसेंस निशांत को मिल जाता है। फिर अगली सुनवाई पर निशांत सबसे पहले स्मिता नाम की लेडी को बुलाता है, जिसके पति ने केरला सेंट्रल लेबोरेटरी की रिपोर्ट के बिना पर अपनी पत्नी के खिलाफ केस किया था कि उसकी बेटी का डीएनए उससे मैच नहीं कर रहा है। फिर वो लेडी कहती है कि जब मैंने उसी रिपोर्ट को दिल्ली और हैदराबाद की लैब में चेक करवाया, तब मेरी बेटी का डीएनए मेरे पति के डीएनए से मैच हुआ और मैं ये केस जीत गई। फिर अगला गवाह था जॉन, जिसने एक आदमी को कोई ज़मीन बेची थी, पर उस आदमी ने उल्टा जॉन पर ही केस कर दिया था कि उसने जाली कागज़ दिखाकर उसे ज़मीन बेची है। असल में वो ज़मीन जिनकी थी, वह लैब की रिपोर्ट के अनुसार जॉन का डीएनए उनसे मैच नहीं कर रहा था, यानी कि वो उसकी पुश्तैनी ज़मीन नहीं थी। फिर भी उस पर यह इल्ज़ाम था कि उसने ये ज़मीन यह कहकर बेची कि ये हमारी खानदानी ज़मीन है। फिर वो कहता है कि मैंने उस रिपोर्ट को दूसरी लैब से चेक करवाया तो ना ही पेपर्स जाली थे और ना ही मेरी डीएनए रिपोर्ट। इस आधार पर मैं भी केस जीत गया। अब निशांत का आखिरी गवाह एक चोर मुर्गन था, जो कि कोर्ट को बताता है कि टेरेसा के साथ जो कुछ भी हुआ उस रात वो मैंने ही किया था। इस क्राइम को करने के बाद मैं अंडरग्राउंड हो गया, पर जब मैंने देखा कि इस केस में निशांत को पकड़ लिया गया है तो मैं अपने चोरी चकारी के काम में लग गया। ऐसी एक चोरी में मुझे पुलिस वालों ने पकड़ लिया और अब दो महीनों में मैं छूटने वाला हूँ। और वो कहता कि मैं अब इस पाप के बोझ को और नहीं सह सकता और अब मैं पश्चाताप करके भक्ति के मार्ग पर चलना चाहता हूँ, इसलिए मैंने ये गुनाह कबूल किया। निशांत बेगुनाह है और एक क्राइम मैंने ही किया है। फिर निशांत बताता है कि एक ऐसे ही केस की वजह से हाई कोर्ट के ऑर्डर पर दो साल पहले इस लैब को रिनोवेशन के नाम पर बंद कर दिया गया। फिर वो कहता है कि सात महीने से इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर टेरेसा के गुनहगार को पकड़ नहीं पाए तो ये केस सीबीआई के पास जाने वाला था। तब पुलिस पर दबाव बढ़ रहा था तो उन्होंने मेरे खिलाफ ज़बरदस्ती का सबूत बनाकर मुझे अंदर कर दिया। यहाँ तक कि डीएनए रिपोर्ट भी ऐसी जगह से बनवाई जो कि गलत रिपोर्ट बनाने के लिए मशहूर है। आगे निशांत एक और केस का हवाला देते हुए कहता है कि ऐसे एक केस में कोर्ट ने इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर से कंपनसेशन दिलवाया था। फिर वो कहता है कि मैं जानता हूँ कि मेरे केस में कोर्ट की कोई गलती नहीं है, जो भी सबूत उनके सामने पेश किए गए उस आधार पर फैसला हुआ है, बाकी उसमें गलती इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर की है जिन्होंने सबूत बनाकर पेश किए, इसलिए मुझे भी उन्हीं से कंपनसेशन दिलवाया जाए। फिर जज अब फैसला सुनाते हैं और निशांत को इस जुर्म से बरी कर देते हैं। साथ ही वो हरीश को एज अ कंपनसेशन निशांत को सत्तर लाख रुपए देने के लिए कहते हैं। इस एक फैसले से निशांत लोगों की नजरों में हीरो और हरीश विलन बन गया था। यहाँ तक कि निशांत की बीवी ने भी उसे माफ कर दिया था और उसकी लाइफ फिर से ट्रैक पर लौट आई थी। इस तरफ हरीश के घर मैथ्यू के गुंडे पत्थर फेंकते हैं और इस पॉइंट पर उसे अपने परिवार को सेव करना था, इसलिए वो अपनी फैमिली को गांव ले जाकर छोड़ देता है। अब कोर्ट के फैसले से हरीश बिल्कुल भी खुश नहीं था और वह अब काफी ज्यादा नशे में रहने लगा था। हरीश थॉमस से कहता है कि निशांत जितना दिखता है उससे कई ज्यादा शातिर है और मैं उसका सच दुनिया के सामने लाकर रहूंगा। इसके बाद हरीश जब अपने घर पहुंचता है तो वहाँ एमएलए के गुंडों ने तोड़फोड़ की होती है और साथ ही उसके पालतू कुत्ते को भी मार दिया होता है। तब नशे में हरीश को लगता है कि ये काम निशांत का है, इसलिए वो निशांत के घर जाकर उससे लड़ने लगता है। वहाँ निशांत अपने दोस्तों के साथ पार्टी कर रहा था तो उसके दोस्त किसी तरह से उसे बचाते हैं। फिर अगले दिन हरीश उस जेल के जेलर से मिलता है जहाँ निशांत कैद था। तब जेलर बताता है कि जब निशांत शुरुआत में यहाँ आया तो उसे सभी कैदी काफी ज्यादा मारते पीटते थे, क्योंकि जेल में हर बलात्कार के आरोपी का यही हाल होता है। इस दौरान जेल में एक गैंगस्टर नारी सुन्नी भी मौजूद था जो कि जेल से अपने गैरकानूनी काम संभालता था, जैसे हवाला वगैरह। फिर एक दिन नारी सुन्नी ने निशांत को मिलने के लिए बुलाया और दोनों में कुछ बातचीत हुई और फिर नारी सुन्नी ने सभी से जेल में कहा कि ये बेगुनाह है, इसलिए अब इसे कोई कुछ नहीं कहेगा। नारी सुन्नी ने भी उस दिन से अपने सारे काले धंधे छोड़ दिए और निशांत भी अपनी लॉ की पढ़ाई करने लगा और वो किसी से भी बात नहीं करता था। इसके बाद हरीश जाकर मिला मुर्गन से, जो बताता है कि मैंने इस बारे में निशांत को पहले भी चिट्ठी भेजी थी पर उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। फिर जब निशांत ने अपनी सजा काट ली तो वो एक दिन मुझसे मिलने आया, उससे मेरी बात हुई और फिर उसके कहने पर मैंने कोर्ट में आकर अपना बयान दे दिया। अब हरीश को निशांत के खिलाफ कोई भी सुराग नहीं मिल रहा था, इसलिए वो नशे में डूबता जा रहा था। और जहां एक तरफ वो डिप्रेशन में था तो दूसरी तरफ निशांत ने अपनी एक नई लॉ फर्म खोल ली थी और आए दिन उसका टीवी या रेडियो पर इंटरव्यू वगैरह चलता रहता था। अब एक दिन उसकी लॉ फर्म में तीन लड़कियां ज्वाइन होने के लिए आती हैं और वो निशांत के अंडर ही प्रैक्टिस करना चाहती थी। उनसे निशांत ने कहा कि मैंने ये फर्म गरीबों का केस लड़के उनकी मदद के लिए शुरू की है, तो हर केस में पैसे नहीं मिलते, कुछ तो मैं फ्री में भी लड़ता हूँ, इसलिए अगर तुम्हें मंजूर है तो मेरे साथ जुड़ सकती हो। तब निशांत की ये शर्त मानकर तीनों लड़कियां उसकी फर्म को ज्वाइन कर लेती हैं। दूसरी ओर हरीश की पत्नी थॉमस को कॉल करके हरीश के बारे में बताती है कि आजकल उन्हें पता नहीं क्या हो गया, वो दिन रात पीते ही रहते हैं, आप उन्हें समझाइए कि जो हो गया उसे भूल जाएं। फिर जब थॉमस हरीश के घर उससे मिलने जाता है तब हरीश निशांत के लॉ फर्म में काम करने वाली एक लड़की अरुणिमा की फोटो को देख रहा था। वो थॉमस से कहता है कि मैंने निशांत के खिलाफ सबूत जुटाने की कोशिश की पर मुझे कुछ भी हासिल नहीं हुआ, लेकिन मुझे पता है कि वो बहुत ही शातिर है और उसका अगला निशाना ये लड़की अरुणिमा हो सकती है। हरीश की इस बात पर थॉमस कहता है कि मुझे लगता है कि शायद हमसे गलती हो गई, शायद निशांत बेगुनाह था, मैंने ये सच कबूल कर लिया है और अब तुम भी इसे मान लो। पर हरीश कहाँ मानने वाला था, वो अरुणिमा का रोज पीछा करना शुरू कर देता है। फिर एक रात अचानक से अरुणिमा का किडनैप हो जाता है। ये चीज जब हरीश को पता चलती है तो वो उसे ढूंढते हुए एक पब्लिक टॉयलेट में पहुंचता है, जहां अरुणिमा बेहोश पड़ी थी, जिसे जब होश आता है तो वो हरीश को ही किडनैपर समझकर वहां से भाग जाती है। फिर वो पुलिस से हरीश की कंप्लेन कर देती है और उन्हें बताती है कि पिछले कुछ दिनों से ये मेरा पीछा भी कर रहा था। बस फिर क्या था, हरीश को अरेस्ट कर लिया जाता है और ये खबर आग की तरह पूरे शहर में फैल जाती है कि डिप्रेशन में आकर हरीश ने एक लड़की के साथ गलत करने की कोशिश की। और इस न्यूज के बाद शहर के सारे लॉयर हरीश के केस को लड़ने से मना कर देते हैं, यहाँ तक कि थॉमस भी। फिर निशांत एक दिन हरीश से मिलने आता है और कहता है कि आप इन पेपर्स पर साइन कर दीजिए, मैं आपका केस लड़ूंगा और हम कोर्ट में साबित करेंगे कि ये सब आपने अपने होश हवास में नहीं किया बल्कि शराब के नशे में किया, इससे आपको सजा कम मिलेगी। यहाँ पर हरीश हंसते हुए कहता है कि मुझे तुम्हारे बारे में सब कुछ पता चल गया है कि आखिर तुमने ये सब कैसे किया, और वो बताना शुरू करता है। तब कहानी फ्लैशबैक में जाती है। दरअसल जब नारी सुन्नी ने निशांत को मिलने के लिए बुलाया था तब वो अपने पैसों पर लगने वाले टैक्स के बारे में फोन पर बात कर रहा था। ये देख निशांत ने उससे कहा कि मैं आपके इस बारे में मदद कर सकता हूँ। उसने नारी सुन्नी को बताया कि पहले आप नाइजीरिया में एक कंपनी खोलो, वहाँ पर बिजनेस करने पर कोई टैक्स नहीं लगता है, फिर ये सारा पैसा तुम उस कंपनी के अकाउंट में सेंड कर दो। साथ ही इधर इंडिया में एक सॉफ्टवेयर डमी स्टार्टअप कंपनी अपनी पत्नी के नाम पर खोल दो। स्टार्टअप्स में पहले पाँच साल कोई टैक्स नहीं लगता, तो तुम बड़े ही आराम से अपना सारा पैसा नाइजीरिया से इंडिया की इस कंपनी में भेज सकते हो, जिस पर तुम्हें कोई टैक्स नहीं देना पड़ेगा और तुम्हारा सारा ब्लैक मनी व्हाइट हो जाएगा। निशांत की इस आइडिया को सुनकर नारी सुन्नी ने उसे अपने साथ मिला लिया और फिर वो गैंगस्टर नारी सुन्नी से बिजनेसमैन सुनील बन गया। और स्मिता, जॉन और मुर्गन ये सभी नारी सुन्नी के ही आदमी थे, जिन्हें नारी सुन्नी ने कोर्ट में झूठी गवाही देने के लिए पैसे दिए थे। वो ये करके निशांत की मदद कर रहा था। रही बात सलाम की, तो जब भी उसके पास पैसे नहीं होते थे तो उसे जानबूझकर नारी सुन्नी के लोग शराब खरीद कर देते थे, यानी कि वो शराब को ना छोड़ पाए। ये भी निशांत का ही आइडिया था। आगे हरीश बताता है कि मैंने टेरेसा वाले केस में तुम्हारे बैकग्राउंड को ना चेक करके बड़ी गलती कर दी थी। जिस सफाई से तुमने टेरेसा की जान ली उससे साफ होता है कि ये तुम्हारा पहला मर्डर नहीं था। दरअसल दोस्तों आपको बता दो कि इस पॉइंट पर टेरेसा मर चुकी है। फिर हरीश कहता है कि मैंने जब इन्वेस्टिगेशन की तो मुझे पता चला कि 1991 कलकत्ता यूनिवर्सिटी से सोफिया नाम की लड़की गायब हो गई थी, उसे तुमने उसी की कार में जला दिया था। इसके बाद जब तुम बनारस में अपना पीजी कर रहे थे तब वहाँ की एक यूनिवर्सिटी स्टूडेंट सुनीता भी गायब हो गई थी, जिसकी लाश पूरे चार साल बाद यूनिवर्सिटी को दोबारा से रिन्यू करने के दौरान जमीन से मिली। इन दोनों ही लड़कियों का बलात्कार करके तुमने उन्हें मारा था। ये सब सुनकर निशांत थोड़ा मुस्कुराता है और कहता है कि तुम एक केस भूल गए, मैंने अपने पड़ोस की एक लड़की के साथ बलात्कार करके उसका गला घोटकर मारा था, वहीं से मैंने शुरुआत की थी। फिर वो कहता है कि मुझे लड़कियों का गला दबाते वक्त उनकी चीख सुनने में बहुत मजा आता है। जानते हो मैंने उसकी लाश कहाँ दफनाई है? उसे मैंने एक जमीन में गाड़ा और उसके ऊपर एक आम का पेड़ लगा दिया।
उस लड़की का भाई और मैं साथ में आम के पेड़ से आम तोड़कर खाते थे। सच में बहुत मज़ा आता था। निशांत की बातें सुनकर हम समझ पाते हैं कि वो कितना शातिर और सन की सीरियल किलर है। आगे वो कहता है कि मैं जानता हूँ कि तुम मुझ पर नज़र रख रहे थे, इसलिए मैंने पहले तुम्हें अरुणिमा को किडनैप करके फंसाया और फिर अब उसकी जगह मैंने रेडियो वाली लड़की को अपना शिकार बनाया है, जिसने मेरा इंटरव्यू लिया था। थोड़ा सा पैटर्न मुझे बदलना पड़ा ताकि तुम जब बाहर निकलो तो दोबारा से अंदर चले जाओ। दरअसल निशांत ने उस रेडियो वाली लड़की को हरीश के घर पर बाँध कर रखा है और जब तक हरीश बाहर निकलेगा तब तक उसकी मौत हो जाएगी, जिससे हरीश के घर उसकी सड़ी लाश मिलेगी और इससे वो दोबारा अरेस्ट हो जाएगा। फिर निशांत कहता है कि किसी को टेरेसा का भी पता ना चलता, पर वहाँ अचानक से सलाम आ गया और मुझे सात साल जेल में गुजारने पड़े। ये सुनकर हरीश निशांत को मारने लगता है, पर पुलिस निशांत को छुड़ाती है और निशांत वहाँ से चला जाता है। फिर यहाँ से वो सीधा हरीश के घर उस लड़की को मारने जाता है। मगर वहाँ वो लड़की नहीं, बल्कि निशांत की बीवी हरिता थी। ये देख वो दंग रह जाता है। इसी के साथ पुलिस वालों के साथ यहाँ पर हरीश आता है। फिर वो निशांत से बताता है कि शुरुआत से ही मेरी नहीं, बल्कि पूरे केरला पुलिस की तुम पर नज़र थी। असल में हरीश ने निशांत को बस दिखाने के लिए शराबी और डिप्रेशन में होने का नाटक किया, ताकि निशांत को लगे कि वो जो कर रहा है वो सही है। और ये सब अरेस्ट वगैरह हर चीज़ हरीश की चाल थी। यहाँ निशांत का ये रूप हरिता देखकर उसे चाटा लगा देती है और टेरेसा भी जो मर चुकी थी तो इस बार बलात्कार के सेक्शन के साथ निशांत पर मर्डर का केस भी चलाया जाता है, जिसमें उसे और नारी सुन्नी सहित निशांत का साथ देने वाले सभी लोगों को सजा सुनाई जाती है। फिर मूवी के आखिरी सीन में एमएलए मैथ्यू अपने लोगों के साथ कहीं जा रहा होता है, तभी उसे हरीश रोकता है और अपने मरे हुए कुत्ते का फ़ोटो दिखाते हुए कहता है कि तुमने जॉन विक मूवी तो देखी ही होगी, उसमें हीरो कैसे अपने पालतू कुत्ते का बदला लेता है। तो अब तुम लोग समझ लो कि मैं तुम्हारा क्या हाल करूँगा। यानी कि अब हरीश मैथ्यू का भी कुछ दर्दनाक हाल करने वाला है। इसी के साथ ये मूवी खत्म होती है। दोस्तों, आपको ये मूवी कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि ये मूवी जब मैंने देखी तो मुझे लगा कि इसकी कहानी आपके साथ शेयर करना तो बनता है। वैसे अगला explanation आप कौन सी मूवी पर देखना चाहते हैं वो भी कमेंट में बताइएगा। बाकी अगर आपको हाल ही में आई एक कमाल की मूवी देखनी है तो आप ये वीडियो देख लीजिए।